Good morning students, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका कैलकुलेशन वीडियो सीरीज में, जिसमें मैं आपको फास्ट कैलकुलेशन करने के लिए बता रहा हूँ। 5 से 10 तक का ये वीडियो सीरीज है। अगर आप मेरे चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि मैथ्स के सभी वीडियोज़ जो है आप तक सबसे पहले पहुँच जाएँ। आपको मैथ्स से रिलेटेड हर चीज़ जो है मेरे यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप 5 क्लास से 10 क्लास तक का कोई भी चीज़, NCERT book का सॉल्यूशंस हो, चाहे उसका इंट्रोडक्शन हो, कॉन्सेप्ट हो, सारा चीज़ आपको अवेलेबल है, वो भी फ्री में। तो आप भी वीडियो को देखिए, वीडियोस को शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, सभी फ्रेंड्स के साथ। मेरा मिशन है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक फ्री वीडियो सीरीज को पहुंचाया जाए। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं इंडिया में जिन्हें कि जो कि महंगे कोचिंग्स और ट्यूशन्स को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। उनके लिए मैं जो है 5 क्लास से 10 क्लास तक का फ्री मैथ्स वीडियो सीरीज, बिल्कुल फ्री मैथ्स वीडियो सीरीज लेकर के आया हूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। दूसरे स्टूडेंट्स को भी शेयर कीजिए वीडियोस को और उनको भी चैनल को सब्सक्राइब करने बोलिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने में आपका पैसा नहीं लगता है। मेरे मिशन में आप मुझको मदद कर सकते हैं। आप बिना कुछ खर्च किए हुए भी दूसरे को मदद कर सकते हैं। आप अगर केवल इस वीडियो को शेयर करते हैं, उससे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का भला होगा। तो वीडियो को शेयर करने में, चैनल को सब्सक्राइब करने में कंजूसी नहीं कीजिए। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग सीखेंगे कि 9 डिजिट्स से बना हुआ नंबर का स्क्वायर हम लोग कैसे फाइंड कर सकते हैं एक सेकंड में। फास्ट मतलब वैसा नंबर जिसमें 9 9 9 9 9 9 केवल रिपीटेड है, मतलब 9 से बना हुआ नंबर का स्क्वायर हम लोग कैसे फाइंड करते हैं। तो जैसे देखिए 9 का स्क्वायर, 9 का स्क्वायर मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स, 9 इंटू 9 होता है। 9 इंटू 9 मतलब जिस नंबर का स्क्वायर हमको फाइंड करना होता है उस नंबर को दो बार मल्टीप्लाई करते हैं। तो 9 स्क्वायर मीन्स हुआ 9 इंटू 9। तो 9 इंटू 9 तो आप जानते हैं क्या होता है, 81 होता है। तो 9 इंटू 9 तो 81 हो गया, 9 9 जा 81, इतना तो आप जानते हैं। इतना टेबल आपको पढ़ना पड़ेगा, 9 तक टेबल कम से कम याद करना पड़ेगा, तो भी आप बड़े से बड़े कैलकुलेशन को कर सकते हैं।
अब देखिए 99 मतलब 9 से बना हुआ नंबर केवल है, जिस नंबर में केवल 9 9 है उसी का स्क्वायर करना आज सिखा रहे हैं। तो 99 का स्क्वायर हो गया 99 इंटू 99। अब 99 इंटू 99 क्या होगा, उसका क्लू इसी से मिलेगा स्टूडेंट्स। 9 इंटू 9 क्या होता है, 81। अब आपको क्या करना है, इस 81 में बीच में आपको 9 को बढ़ाते जाना है। ये सिंगल 9 था तो यहाँ पर एक भी 9 नहीं है बीच में, मतलब केवल 81 है। अब 99 का स्क्वायर जो होगा वो हो जाएगा 891, मतलब क्या किए 81 के बीच में एक 9 लगा दिए, ये 99 का स्क्वायर हो गया स्टूडेंट्स। अब 999 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, इस 81 के बीच में 2 9 लगा देंगे, 2 टाइम्स 9, क्योंकि 999 मतलब 3 टाइम्स 9 है यहाँ पर, तो इससे एक टाइम कम 9 लगाए। देखिए 99 में 2 9 था तो एक 9 लगा दिए, यहाँ पर 3 9 है, यहाँ पर 2 9 लगा दिए। अब यहाँ पर देखिए 9999 है, मतलब 4 टाइम्स 9 है, तो अब 3 टाइम्स 9 लिखिए 81 के बीच में, 8 9 9 9 1, इसका आंसर हो गया, है ना, कितना आसान। तो इस तरीके से अगर आप पैटर्न समझ लिए तो आप सेकंड क्या कैलकुलेटर से भी fast Multiplication कर सकते हैं, स्क्वायर निकाल सकते हैं, क्योंकि कैलकुलेटर में आपको टाइप करने में लगेगा टाइम, 999 इंटू 999 करना पड़ेगा, इक्वल टू करना पड़ेगा। आप सीधा देख रहे हैं 5 टाइम्स 9 है, यहाँ 5 टाइम्स 9 है तो क्या लिख देंगे 8, और 9 टाइम्स 9 4 टाइम्स 9 लिख दिए, 1 हो गया आंसर। कैलकुलेटर से भी फास्ट। अब यहाँ देखिए 3 2 5 7 कितना है, 6 टाइम्स 9 है, तो इसका आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स, इसका स्क्वायर क्या होगा 8 9 9 9 9 9, 5 टाइम्स 9 लिख दिया और 1 हो गया आंसर। अब इसी तरीके से कितना भी 9 हो आपका, जैसे 6 टाइम्स है, अब 7 टाइम्स 9 रहेगा, 9 9 9 9 9 9 9, इसका स्क्वायर करना है आपको, 7 टाइम्स 9 है आप देख रहे हैं, तो 7 टाइम्स 9 है तो 81 के बीच में आपको 6 टाइम्स केवल 9 लिख देना है, 8 9 9 9 9 9 9 और 1, तो है ना कितना आसान। तो इस तरीके का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर आते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और शेयर और लाइक करने से मेरा जो है और हौसला बढ़ेगा और इस तरीके का और भी बहुत सारे वीडियोज़ को आपके लिए लाते रहेंगे। और साथ साथ में क्लास 5 से क्लास 10 तक का मैथ्स बुक, NCERT book, उसका सॉल्यूशंस, एक्सरसाइज, एक्टिविटीज़, कॉन्सेप्ट्स सारा मैं समझाता हूँ और मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। तो आज जो सिखाया आपको स्क्वायर करने के लिए, इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, कितना भी डिजिट का स्क्वायर को आप फाइंड कर सकते हैं। तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए, क्योंकि सिखाने से ज्ञान बढ़ता है। धन्यवाद।